नमस्कार, स्वागत है आपका The News पर। मैं हूं आपके साथ शिप्रा सैनी। अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन के इनकार के बाद अब भारत ने गणतंत्र दिवस समारोह में शामिल होने के लिए फ्रांस के राष्ट्रपति Emmanuel Macron को न्योता भेजा है। और बड़ी खबर यह है कि फ्रांस के राष्ट्रपति Emmanuel Macron ने यह न्योता स्वीकार कर लिया है। PM Modi को उन्होंने धन्यवाद दिया है और ये कहा है कि भारत आपके गणतंत्र दिवस पर मैं आपके साथ जश्न मनाने के लिए यहां रहूंगा, यानी भारत में वो मौजूद रहेंगे। तो ये साफ हो चुका है कि गणतंत्र दिवस यानी 26 जनवरी के समारोह में शामिल होने के लिए फ्रांस के राष्ट्रपति Emmanuel Macron भारत आ रहे हैं। हालांकि इससे पहले भारत ने अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन को न्योता भेजा था, लेकिन वहां से जो खबर सामने आई वो ये कि दरअसल अपने बिजी शेड्यूल के चलते अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन इस कार्यक्रम में, इस समारोह में शामिल नहीं हो पाएंगे, जिसके बाद भारत ने फ्रांस के राष्ट्रपति Emmanuel Macron को न्योता भेजा और उन्होंने न्योता स्वीकार कर लिया है। और आपको ये बता दें कि मैक्रो के भारत का इनविटेशन स्वीकार करते ही ऐसा छठी बार होगा जब फ्रांसीसी राष्ट्रपति भारत की रिपब्लिक परेड में शामिल होंगे। जी हां, ये छठा मौका होगा जब फ्रांस के राष्ट्रपति दरअसल भारत के गणतंत्र दिवस समारोह में शामिल होंगे। और इस इनविटेशन को लेकर Emmanuel Macron ने बाकायदा एक्स हैंडल पर एक पोस्ट किया है, जिसमें उन्होंने लिखा कि आपके निमंत्रण के लिए धन्यवाद मेरे प्रिय मित्र भारत के प्रधानमंत्री Narendra Modi, आपके गणतंत्र दिवस पर मैं आपके साथ जश्न मनाने के लिए रहूंगा। तो इस तरीके से मैक्रो ने इस कार्यक्रम में शामिल होने के लिए न्योता जो है स्वीकार कर लिया है। और सभी जानते हैं कि किस तरीके से भारत और फ्रांस के रिश्ते लगातार मजबूत हो रहे हैं, लेकिन वहीं पर मैक्रो की इस पोस्ट पर यानी फ्रांस के राष्ट्रपति की इस पोस्ट पर भारत के प्रधानमंत्री Narendra Modi ने भी जवाब दिया और ये लिखा कि मेरे प्रिय मित्र राष्ट्रपति Emmanuel Macron, हम 75वें गणतंत्र दिवस पर मुख्य अतिथि के रूप में आपका स्वागत करने के लिए काफी ज्यादा एक्साइटेड हैं। हम भारत फ्रांस रणनीतिक साझेदारी और लोकतांत्रिक मूल्यों में साझा विश्वास का भी जश्न मनाएंगे। जल्द ही फिर मिलेंगे। ये इस तरीके से धन्यवाद एक तरीके से PM Modi के जरिए Emmanuel Macron को दिया गया है। तो इस तरीके से ये बड़ी खबर है कि भारत का गणतंत्र दिवस समारोह यानी 26 जनवरी का समारोह जब भारत में फ्रांस के राष्ट्रपति Emmanuel Macron मौजूद रहेंगे और जाहिर तौर पर यह भारत का पिछहत्तरवां गणतंत्र दिवस समारोह होगा। तो अपने आप में आजादी का जश्न जिस तरीके से भारत मना रहा है और कहीं ना कहीं ये पिछहत्तरवां गणतंत्र दिवस समारोह है, तो जाहिर तौर पर हर एक भारतीय इस समारोह को लेकर काफी ज्यादा एक्साइटेड है। लेकिन मैं आपको ये बता दूं कि उन्नीस सौ छिहत्तर से लेकर भारत अब तक पांच बार फ्रांस के राष्ट्रपति को रिपब्लिक डे के लिए आमंत्रित कर चुका है और इसी साल PM Modi भी फ्रांस की बैस्टिल डे परेड में बतौर चीफ गेस्ट शामिल हुए थे। वो इस परेड में शामिल होने वाले दूसरे भारतीय प्रधानमंत्री थे। परेड में भारतीय राफेल ने उड़ान भरी थी। इसके अलावा भारत की तीनों सेनाओं के मार्चिंग दस्ते के दो सौ उनहत्तर जवानों ने परेड में हिस्सा लिया था। तो भारत का कहीं ना कहीं जो वर्चस्व था वो फ्रांस में देखने को मिला था और लगभग उसी दौरान रक्षा मंत्रालय ने फ्रांस से 26 राफेल जेट के अधिग्रहण को मंजूरी दी थी, जिसका उद्देश्य स्वदेश निर्मित विमान वाहक आईएनएस विक्रांत पर तैनाती करना है। फ्रांस ने जेट खरीद के लिए भारत के प्रारंभिक टेंडर का जवाब दिया है और दोनों देश समुद्री क्षेत्र, विशेष रूप से हिंद महासागर क्षेत्र में सहयोग लगातार बढ़ा रहे हैं। तो जैसे कि मैंने जानकारी दी कि फ्रांस के राष्ट्रपति Emmanuel Macron जो हैं वो 26 जनवरी समारोह में शामिल होने के लिए भारत आ रहे हैं, लेकिन इसी के साथ कई विपक्षी नेताओं को या यूं कहें कि कई भारत में मौजूद देश विरोधी ताकतों को इससे परेशानी भी हो सकती है। जी हां, Emmanuel Macron जाहिर तौर पर उनकी जो विचारधारा है वो कट्टरपंथियों के विरुद्ध है, तो ऐसे में कई ऐसे लोग हैं जो इस पर सवाल खड़ा कर सकते हैं। लेकिन इसी के साथ अगर फ्रांस के राष्ट्रपति भारत आ रहे हैं तो जाहिर तौर पर फ्रांस वो देश है जिससे भारत ने राफेल डील जो समझौता था वो किया था, तो जाहिर तौर पर इसको लेकर सियासत भी देखने को मिल सकती है और कई विपक्ष के लीडर्स की परेशानी भी बढ़ सकती है। तो जैसा कि मैंने बताया कि भारत ने फ्रांस के राष्ट्रपति को न्योता भेजा है, उसकी वजह बिल्कुल साफ है कि बीते कुछ सालों में या यूं कहें कि दरअसल जब से देश के प्रधानमंत्री Narendra Modi बने हैं तब से फ्रांस का स्टैंड जो है भारत को लेकर वो दूसरे पश्चिमी देशों से काफी ज्यादा अलग रहा है। ये तमाम जो प्रोफेसर हैं वो भी मानते हैं। उनकी तरफ से ये भी बताया गया है कि दरअसल अमेरिका, ब्रिटेन और जर्मनी कई बार भारत में मानवाधिकार और लोकतंत्र को लेकर सवाल खड़े करता है। फ्रांस इसकी तुलना में भारत के आंतरिक मामलों में काफी कम दखलंदाजी करता है। ये एक मुख्य वजह है कि भारत का फ्रांस के साथ कभी कोई बड़ा मनमुटाव नहीं हुआ है।
बेहद कम ऐसे कहीं ना कहीं पल देखने को मिले हैं जब फ्रांस ने भारत के किसी मामले को लेकर आपत्ति जाहिर की हो। फ्रांस हो या रूस हो, कहीं ना कहीं भारत के पक्ष में ही नजर आए हैं। भारत के प्रधानमंत्री Narendra Modi के नेतृत्व में कहीं ना कहीं फ्रांस, रूस और कई अन्य देशों के साथ भारत के रिश्ते मजबूत हुए हैं। इसके अलावा जुलाई उन्नीस सौ अट्ठानवे में भारत ने परमाणु ताकत बनने की ठानी और न्यूक्लियर टेस्ट किए तो सभी पश्चिमी देशों ने इस पर आपत्ति जाहिर की। अमेरिका ने भारत पर कई तरह की पाबंदियां लगाई थी। तब फ्रांस के राष्ट्रपति जैक शिराक ने ही भारत का समर्थन किया था और यही वजह है कि यह छठा मौका है कि भारत के गणतंत्र दिवस परेड में फ्रांस के राष्ट्रपति को एक बार फिर से न्योता भेजा गया है। पश्चिमी देशों के उलट जाकर फ्रांस ने भारत को न्यूक्लियर प्लांट सेटअप करने में मदद की। रूस के बाद फ्रांस इकलौता ऐसा देश है जिसने भारत की न्यूक्लियर कैपेबिलिटी को बढ़ाने में मदद की है। इस प्लांट को लेकर दोनों देशों के बीच बातचीत जो है वो अभी भी जारी है। महाराष्ट्र के जैतपुर में लगा परमाणु प्लांट फ्रांस की मदद से ही मुमकिन हो पाया है। तो ये फ्रांस की कहीं ना कहीं भारत के लिए कोशिश कह सकते हैं या भारत के लिए उपलब्धता कह सकते हैं कि हमेशा से ही रही है और यही वजह है कि ये एक बड़ा मौका होगा जब एक बार फिर से फ्रांस के राष्ट्रपति Emmanuel Macron जो हैं वो भारत आएंगे और उन्होंने साफ तौर पर यह कहा है कि मैं वहां पर मौजूद रहने के लिए काफी ज्यादा एक्साइटेड हूं। उन्होंने प्रधानमंत्री Narendra Modi को अपना प्रिय मित्र करार दिया है। तो जाहिर तौर पर इन शब्दों से ही समझा जा सकता है कि किस तरीके से भारत अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर एक अलग मुकाम हासिल कर रहा है। दुनिया के तमाम बड़े देशों के दिग्गजों के साथ भारत के प्रधानमंत्री के रिश्ते कैसे हैं। और जब रूस और यूक्रेन के बीच युद्ध छिड़ा हुआ तब आ, उसके बाद भारत हथियारों को लेकर रूस पर अपनी निर्भरता को कम करना चाहता है। इसके लिए वो रास्ते तलाश रहा है और किसी एक देश पर निर्भर रहने के बजाय भारत अलग-अलग देशों से लगातार हथियार खरीद रहा है। भारत ने फ्रांस से राफेल विमान, विमान खरीदे हैं। फ्रांस भी भारत से डिफेंस में साझेदारी बढ़ाना चाहता है। ये तमाम चीजें, ये तमाम बातें हमने देखी हैं और इसी का जिक्र PM Modi ने अपने पोस्ट में भी किया है, जिसमें उन्होंने ये कहा है कि हम भारत फ्रांस रणनीतिक साझेदारी और लोकतांत्रिक मूल्यों में साझा विश्वास का भी जश्न मनाएंगे। ये बड़ी बात PM Modi की ओर से कही गई है। लेकिन जहां तक सवाल जो बाइडन का है, तो जो बाइडन पहले भारत के गणतंत्र दिवस समारोह में शामिल होने के लिए उन्हें न्योता जरूर भेजा गया, लेकिन जो अमेरिकी राजदूत है भारत में एरिक गार्सेटी, उनकी तरफ से यह कहा गया था कि प्रधानमंत्री Modi ने बाइडन को रिपब्लिक डे परेड के लिए बतौर चीफ गेस्ट आमंत्रित किया है।
लेकिन अमेरिका की तरफ से इस पर कोई जवाब नहीं मिला और खबर ये आई कि दरअसल उनका शेड्यूल जो है 26 जनवरी के दौरान वो काफी ज्यादा बिजी है और इसके अलावा भारत में जनवरी में होने वाली क्वाड समिट भी टाल दी गई है। ये बैठक 26 जनवरी के आसपास होनी थी, लेकिन फिलहाल इसको टाल दिया गया है। कई वजह इसकी है कि कई लीडर्स जो हैं उनका शेड्यूल काफी बिजी है, अमेरिका में चुनाव होने हैं, जाहिर तौर पर क्या यही वजह है कि अमेरिकी राष्ट्रपति जो है 26 जनवरी के मौके पर नहीं आ पाएंगे। हालांकि इसको लेकर जाहिर तौर पर अमेरिका की तरफ से जवाब दिया जाएगा, लेकिन कुल मिलाकर बड़ी खबर यही है कि भारत के गणतंत्र दिवस समारोह में शामिल होने के लिए अब फ्रांस के राष्ट्रपति Emmanuel Macron भारत आ रहे हैं और उन्होंने भारत का इनविटेशन स्वीकार करते हुए भारतीयों को ये बड़ी खुशखबरी दी है। फिलहाल आपकी इस पूरे मामले को लेकर क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।